नमस्कार आप देख रहे हैं अधिक मंत्रो चार के साथ शुक्रवार को खोल दिये गए हजारों भक्तों की जैजैकारों की बीद 6 बचकर 25 मिनट पर रावल भीमा शंकर लिंग ने पौराणिक परंपरा और विदी विधान से बाबा केदारनाथ के धाम खोले गए इस दौरान उत्राखंड के मुख्यमंत प्रिनरेंद्र मूदी के नाम से की गई कुरोना काल की वजह से दो साल बाद आम श्रद्धालू के लिए खुले कपाट ओद्सव के मौके पर हजारों की संख्या में भक्त मौजूद रहे मंदिर के कपाट खुलने के इंतजार में सुभा तीन बजे से ही मंदिर प्रांगन से लेकर सरस्पती और मंदाकनी नदी संगम तक भक्तों की लाइन लगी रही अब अगले महीने यानी छै माहा गृष्म काल में ही यही पर बाबा के दारनाथ की पूजा अर्चना की जाएगी खबर पौडी से है यहाँ पर सूभे के मुख्यमंत्री आपको बता दे कि योगी अधित्यनाथ अपने गाउं में आए है पौडी गडवाल के यमकेशुवर विधान सभा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अधित्यनाथ अपने घर पचूर गाउं में जब हर दुआर के लिए रवाना हुए पहले अपनी मा के हातों से खीर खा कर फिर उनका आश्रिवाद लिया फिर हरिद्वार के लिए रवाना हुए यूपी के सीयम योगी अधित्यनाथ का तीन दिवसिये यमकेशुवर दोरा परीजनों ग्रामिनों और शेत्र वासियों के लिए यादगार रहेगा ब्रस्पतिवार को यूपी लोडते हुए योगी अधित्यनाथ ने अपनी मा सावित्री देवी के हातों दही चीनी खाई और पैर छूकर आश्रिवाद लिया फिर हरिद्वार के लिए रवाना हुए मा ने भी बेटे को लोग कल्यान के लिए समर्पित होकर काम करने का आश्रिवाद दिया जाते हुए योगी अधित्यनाथ ने महा योगी गुरु गोरकनाथ महा विद्याले पहुँचकर शिक्षकों से मुलाकात की और गुरु अवैध्यनाथ की प्रतिमा पर पुश्प अर्पित किया उनके छोटे भाई महेंदर बिष्ट ने बताया कि उनका कारेकरम भले ही व्यक्तिकत था लेकिन रात साड़े दस बजे तक उनके ग्रामिडों और शेत्रवासियों का मिलने का दौर चलता रहा योगी अधित्यनाथ सन्यास ग्रहन करने के दो से तीन बार ही मा का हालचाल जानने के लिए गाउं गए थे यूपी के कमान सम्हालने के बाद वो पहली बार गाउं आए है ग्रामिन विकास मंत्री ने टीरी का भ्रमन किया इस दोरान विकास के कारें से सम्मंदित बात का जायजा लिया प्रदेश के क्रिशी सैनिक कल्यान और ग्रामिन विकास मंत्री गणेश जोशी टीरी के भ्रमन पर पहुंचे जहां उन्होंने हेडोला खाल इस्थित ग्रोथ सेंटर और कुंजापूरि कलस्टर सुवायत साहाय कारिता अगा अगरा खाल का निरिक्शन की अंदरसल कुंजापूरी कलस्टर के अंतरगद आठ ग्राम पंचायतों में 61 महिला समूर रजिस्टर है जिसमें से 347 महिला एं उक्त ल्गर करते हुए आत सहाय कारिता से जुड़ी महिलाओं से उनके स्थानिय उत्पादों की खास जानकारी ली और इस पर प्रसंता जाहिर की थी महिला समू स्थानिय उत्पादों को प्रोसेस कर मार्केटिंग करते हुए आत्मनिर्भर बनने की दिशा में अगरसर है दोरान गनेश जोशी ने कहा कि देश के यश्यस्वी प्रधानमंत्री के वीजन को अपनाते हुए देश तेजी के साथ प्रगर्ती के पत पर अगरसर है देश के प्रधानमंत्री जी आंगर्वर बारत की बात करते हैं हमाद मुलक तब होंगे जब किसान मजबूत होगा मात्सक्ती मजबूत होगी और जिसा में क्लस्टर के माध्यम से हमारी महलाएं यहां पर काम कर रही है अभी जानकारी में जब इनी की तिन सो प्रगर्वर के माध्यम से जुड़ी है और अपने पाद्व को प्रसेस करके मार्किट में ला रही है और उनकी आजिकों का एक बड़ा साधनी बन गए संगल का क्लस्टर है मार्किट में क्लस्टर नहां पर है जिससे की अप्तैसर के आसपास जो हमारे संगल में विचुड़े हुए है और प्रगर्वर के अपने उत्पादों को पाकेजिंग में इंफुर्मेंट करने का क्यास कर रही है हमारे इसमें आठ गराम सेमटन जुड़ी है जिसमें एक सट समू है और 347 मंदाई काम कर दिया इस संगल इस कलस्टर में हम साथ में लाइना कारिकाइट हुए आज हमारे बीसकरा में ग्यास मंत्री स्टी गनेश जोसी जी आज चुके हैं जो हमारे आने वारे काम के लिए हमारे माल पशिन भी दो कर रहे है जो हमें अच्छे बढ़ाव दे रहे हैं और बता रहे हैं कि हम अपने प्लस्टर को कैसे चलाएं कैसे चलाएंगे और यह आगे कैसे बढ़ा सब्सक्राइब करें और इस कारे से इन महलां को भी रोजगार मिला है कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करन महरा इन दिनों गड़वाल के दोरे पर है इस दुरान उन्होंने बाबा के दारनात के कपाट खुलने के वक्त भी वो मौझूद रहे थे कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करन माहरा इन दिनों गड़वाल दोरे पर है बता दे कि आज कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष बाबा केदारनाथ के धाम का पाट खुलने के वक्त मौझूद रहे साथ ही उन्होंने ट्वीट कर कहा कि बाबा केदारनाथ के अलोकिक दर्शन का सोभाग के प्राप्थ हुआ है साथ ही साथ सभी श्रधालों को शुपकामनाई दी और देश और प्रदेश की सम्रिधी की कामना की बताते कि करन माहरा ने केदारनाथ मार्ग पर सरकार की व्यवस्थाओं का जाइजा लेने के साथ ही पार्टी कारेकरताओं से मुलाकात करते हुए केदारनाथ धाम तक पहुँचे थे लालकुआ में कॉंग्रेस कमेटी अध्यक्ष ने समीक्षा बैठा की इस दौरान कारेों का भी जाइजा लिया गया नगर कॉंग्रेस कमेटी अध्यक्ष सरदार गुर्दीप सिंग के कार्याले पर कॉंग्रेस पार्टी की चुनाव समीक्षा बैठाक आयूजीत की गई जिसमें बतार पूर मुख्यमंत्री और लालकुआ विधान सभा से कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्याक्षी रहे हरीश रावत पहुँचे जोरान अपने संबोधन में तमाम पदाधी कारी और कारेकरताओं ने जम कर अपनी भरास निकाली और पार्टी आलाकमान पर युवाओं और कारेकरताओं की अंदेखी का आरोप लगाया वक्ताओं ने यहां तक कह दिया कि बाहर से आए मैनेजमेंट की गलत नीतियों और हरीश रावत को आम जनता से दूर रहने के कारण उन्हें हार का सामना करना पड़ा वहीं कारेकरताओं ने कहा कि कई पदादिकारी 30 सालों से एक ही दाईतु का नर्मान कर रहे ऐसे में संगठन स्थर पर फेर बदल करके युवाओं और सक्रिय कारेकरताओं को मौका दिया जाना चाहिए वहीं पूरे मामले पर हरीश रावत ने कहा कि समीक्षा बैठक में लोगों ने जो भी कहा है वो सही है और उन सभी बातों को ध्यान दिया जाएगा ताकि पार्टी को भविश्य में नुकसान न उठाना पड़े चमपावत उप चुनाओ के मुद्दे पर भी उन्होंने बात करते हुए कहा कि कॉंग्रेस पार्टी जल्द ही अपने प्रत्याक्षी का एलान करेगी और लोगतंत्र बचानी के लिए चमपावत में कॉंग्रेस पार्टी वोट मागेगी उन्होंने ये भी कहा कि विधान सभा चुनाव लड़ने का उनका कोई इरादा नहीं था बगर पार्टी आला कमान ने उन्हें चुनाव लड़वाया और अंतिम समय में जो निर्णे लिए गए वो हमारे पक्ष में नहीं थे इसलिए हमें नुकसान उठाना पड़ा कोई अर्सी नहीं रह जाता है और लोगों ने जो उनकान हो है उपता है और यहां इस्चेत के सभी वरिष नेतागर्ण है और जो चेज वो बता रहे हैं उन कम्यों को दूर करेंगे और जो प्रांती स्तर पर है उनको भी दूर करेंगे उच्छी एकादों लोगों ने राशी स्तर की बात भी कहीं तो उसका भी ध्यान लखेंगे जिनके जिनको उसको देखना है उनके संजान में लाएंगे और बहुत अच्छी महत्पूर्ण बात हैं नैनिताल में अतीक्रमण को लेकर प्रशासन की और से बड़ी कारवाही देखने को मिली अतीक्रमण को लेकर बुल्डोजर चलाया गया नैनीदाल के बारा पत्थर घोडा स्टैंड के समीब वन भूमी में हुए अतिकरमण को हटाने की कारवाही करते हुए जिला प्रशासन नगरपाली का प्रशासन सहीद वन विभाग के अधिकारियों ने सडक पर बने अवैद अतिकरमण में बुल्डोजर चला कर धोस्त कर दिया धोस्तिकरमण की कारवाही के बीच विरोध की आशंका को देखती हुए मौके पर भारी संख्या में पूलीस बलकी तनाती की गई थी इस दोरान उबजिला अधिकारी प्रतीक जैन ने बताया कि प्रशासन और अन्य विभागों की टीम मौके पर पहुँचकर अवैद अतिकरमण को हटाया जा रहा है उन्होंने कहा कि नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी को सक्त हिदायत दी गई है वो नगर में किये गए अतिकरमण को चिनहित कर उसमें कारवाही करे कोवता दे कि कुमाव कमिशनर दीपक रावत ने दो मई को माल रोड और बारा पत्थर के निरिक्षण के दोरान वहाँ वन भूमी में हुए निर्मान को ध्वस्त कराने के आदेश दिये थे जिसके बाद स्थानिय प्रशासन ने 5 मई को इन अवैद निर्मानों को ध्वस्त कराने की घोशना की थी इस सम्मंद में 4 मई को नगर पालिका की तरफ से मुनादी कर अतिकरमण कारियों से अतिकरमण हटाने को कहा गया था बावजूदिस के अतिक्रमन कारियों की तरफ से उसे नहीं हटाया गया जिसके बाद अब बुल्डोजर चला कर अतिक्रमन ध्वस्त किया गया देखिए आज जो हमारा अतिक्रमन हटाने का अभियान है यह बारापत्थर साइड पे हम लोग चला रहे हैं और हमने कल अभियान से पहले नगरपाले का द्वारा यहां पे मुनादी भी करवा दी गई थी कि जितने भी अतिक्रमन हैं जो भी अवैद फडख होके कंस्रक्शन है उन सब को खाली कर दिया जाए और आज हमारी सायुक टीम प्रशासन प्रादेकरन नगरपाले का फॉरेस्ट इपार्टमेंट सब लोगों ने मिलके आके इस पूरे अतिक्रमन को हटाने के लिए अभियान चालू किया है जी बिलकुल लापरवाही है क्योंकि ये प्रॉपर रेगुलराइज तरीके से होना चाहिए अगर किसी भी तरह का अतिक्रमन है हम देखते हैं दीरे-दीरे अगर उसे कंट्रोल नहीं किया जाए तो फैलता जाता है तो ये डेफिनिटली लापरवाही है इसके लिए मैं ये नगर पालिका को डिरेक्शन भी दे चुका हूँ कि वो जगह जगह पे जहां पे भी इस तरह के अतिक्रमन है जहां पे भी अवैद बिजली के कनेक्शन है महां पे भी खुद जाके निरीक्शन करें और उसको हटा है कि कारवाही अमल में लाएं डोईवाला में सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाब बड़ी कारवाही देखने को मिली नगर पालिका ने इसको लेकर चलान भी काटा है डोईवाला के भानियावाला में धहरदून से सप्लाई होने के लिए आया सिंगल यूज प्लास्टिक का समान नगर पालिका की टीम ने पकड़ा और जब्त कर आरोपी का चलान किया नगर पालिका डोईवाला के सफाई निरिक्षक सचिन रावत और प्रमीत कुमार ने भानियावाला बाजार में सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाव बड़ी कारवाही करते हुए बड़ी मात्रा में प्लास्टिक का गिलास, चमच और अन्य डिस्पोजल का समान बरामत क जहां समान को जब्त किया तो वही आरोपी के खिलाव चालान की कारवाही भी की इस दोरान सफाई निरिक्षक सचिन रावत ने जानकारी देते हुए बताया कि भारत सरकार के साथ ही राज्य सरकार ने सिंगल यूज प्लास्टिक के प्रियोग पर पूरी तरह से प्रतीबन लगाया हुआ है लेकिन बावजूद इसके लोग जान भूच कर नियमों को अंदेखा कर लोगों के सुआस्त से खिलवार कर सिंगल यूज प्लास्टिक समान की बिक्री कर रहे हैं प्रतीबन प्लास्टिक का समान धेरदून से बड़ी मात्रा में डोई वाला और भानिया वाला पे सप्लाई किया जा रहा है जिसकी सूचना लगातार नगरपालिका प्रशासन को मिल रही थी मुखबीर की सूचना पर नगरपालिका की टीम ने प्लास्टिक का समान सप्लाई करते हुए छोटे हाती लोडर गाड़ी को पकड़ा और उस गाड़ी में लगबग 10 से 12 पेटी प्लास्टिक का ग्लास और अन्य समान था जिसे नगरपालिका परिसर में लाया गया और समान को जब्त कर आरोपी की खिलाब कारेवाही की गई ननी ताल में बिजली को लेकर इन दिनों समस्या उत्पन हो रे जिसकी वजह से बिजली दरों में बढ़होतरी देखने को मिली उत्राखन हाई कोटे बिजली दरों में बढ़होतरी के खिलाब दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की मामले को सुनने के बाद वरिष्ट न्यायमूर्ती मनोच कुमार तिवारी और न्यायमूर्ती आरसी खुलबे ने खंडपीट ने उत्राखन पावर कॉर्परेशन उत्राखन इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमिशन मिनिस्ट्री ओफ पावर उत्राखन सरकार और उत्रा गया था कि प्रदेश का उरुजा महकमा हर साल बिजली दरो में बढ़ोती करता रहा है निगम की इस साल भी बढ़ोती करने की योज़ना है इसकी वजह से गरीब लोगों के ऊपर आर्थिक बोज बढ़र रहा है जनहेती आचिका में कहा गया कि निगम बिजली कनेक्शन लेते समय उपभोगताओं से सिक्योरिटी के तौर पर पैसा जमा करवाता है उस पैसे का निगम FD बनाता है इस FD से मिलने वाले ब्याच का लाब उपभोगताओं को दिया जाता है नगर ने ये पैसा अपने घाटे को पूरा करने के लिए निकाल लिया जो करीब 1600 करोड है जबकि निगम के पास अभी 27 लाख उपभोगता है निगम इसे निकाल नहीं सकता क्योंकि ये पब्लिक मनी है जनहित याचिका में ये भी कहा गया कि निगम फिर से इस पैसे की FD बनाए और उससे मिलने वाले ब्याच को उपभोगताओं के बिलों में चूट दे बिजली के बिल हर माहा दिये जाए जिससे की उपभोगताओं को चूट का लाब मिल सके ये मामला UPCL को रिलेटेड जो हमने डाला है आटिय किलब के माधियम से इसमें तीन चार बातों का जो है उसमें ध्यान दिया है जिस फिस चार्ज के वजए से अब उसवामाउंट जो हमारा उपभोगता है वो जो बिजली को यूस नहीं करता है उस बिजली को बिना यूस किये एक ऐसा माउंट उस यू पी swords Łukте को पे करता है और उस FD से मिलता हुआ जो प्याज है वो प्याज कंजूमर के बिल में एड़्जस करना होता है अब इस PIL में ये बात हमने यहां बताई है कि कोई सारे documentation record हमने दिये हैं जिस FD को इनके दौरा NCASH नहीं किया जा सकता इनके दौरा वो FD NCASH कराई गई और जब वो NCASH कराई गई तो बैंक से वो मिलने वाला जो ब्याज है वो कंजूमर को नहीं मिल पाता तो ये ब्याज जो कंजूमर को नहीं मिल पाया इस बात को लेके याचिका का दूसरा पक्ष था और इस बात के साथ साथ तीसरा पक्ष ही है कि इन्होंने एक required security head एक account में डाला है कंजूमर के जो वो हर साल लेती है अब ये required security head जो है वो नियामवली में कहा है वो कैसे आया इन सब के बारे में यहाँ पर आज नियाले में चटचा करते वे बात रखी गई जिसमें नोटिस किये गए है UPCL को और UURC को और अलग और दूसरे department को भी हमारी जो भूगता हूं को जो बिजली का बिल है और इसमें उनकी कमा.. टूपती वे जो बिजली का बिल आ रहरे है इसमें उनको रहत मिले और इस से related को भष्ठचाचार एगर है यहां पर तो उस भष्ठचाचार के पीछे जो भी लोग हों को सुजा मिले अभी दो हफते में उन पुलीस ने दोसों के नकली नोटों के साथ अंतराजिये गिरोहों के चार लोगों को गिरफतार किया है जिसमें दिल्ली पुलीस का एक सिपाही भी शामिल है जानकारी के मताविक देव प्रयाग के निकट मूलिया गाओं में पिछले बंगलवार को श्रीनगर की ओर जाते चार लोगों ने सिगरेट लेने के लिए एक दुकान को दोसों का नोट दिया था साथ ही एक अन्य दुकानदार से भी कुछ समान लेने के लिए दोसो रुपे का नोट दिया बुधवार शाम वापसी के समय भी इनी चार लोगों ने मूलिया गाओं में सिगरेट लेने के लिए दुकानदार को फिर से दोसो रुपे का नोट थमा दिया इसी बीच दोनों दुकानदारों ने इन नोटों को लेकर शक होने लगा जिसके बाद एक दुकानदार ने आगे पाली धाबे तक चारों का पीछा किया जहां गिरों के सदस्य ऐसा ही नोट चलाने का प्रयास कर रहे थे नकली नोट होने का हला हो जाने होने पर चारों भागने लगे इधर देप्रयाक पुलीस ने सूचना मिलते ही तहसील मुख्याले के पास SSI अनिरुद मैठानी की टीम ने कार में फरार होते चार लोगों को धर दबोचा इस दोरान थाना प्रभारी देवराश शर्मा ने बताया कि गिरों से दोसो की चार नकली नोट बरामत किये गए पूछताच में अभ्युक्तों ने बताया कि गुड़गाओं हर्याना में नकली नोट प्रिंट कर वो कई शहरों के छोटे दुकानदारों से समान खरीते थे उनकी योजना चार धाम यात्रा में नकली नोटों की बड़ी खेप चलाने की थी जिसके तहट वो रुद्र प्रियाक तक गए थे उद्धम सिंग नगर में आम की फसल को नुकसान पहुँच गया दरसल आंधी की वजह से ये फसल को नुकसान पहुचा है उत्राखन में गर्मी से बेचैनी महसूस की जा रही है लेकिन अब मौसम के तेवर बदलने से लोगों को राहत मिली है उद्धम सिंग नगर में मौसम का मिजास अच्छानक बदलने से राज्य के तराई के इलाकों में तापमान में गिरावट आई तो वहीं केदारनाथ बद्रीनाथ में बर्बारी और उत्रकाशी में बारिश से अच्छी खासी ठंडक हवा में घुल गई चार धाम यात्रियों को ठंड के हिसाब से यात्रा करने की हिदायत दी जा रही है इधर मौसम दिभाक का कहना है कि पहाड में अभी दो दिनों की गर्मी से राहत मिलेगी तो वहीं उत्राखंड के मैदानी शेत्रों में काफी लंबे समय से गर्मी ने अपना कहर बर्पा रखा है लेकिन अचानक मौसम परिवर्तन होने से लोगों को गर्मी से निजाद तो मिली लेकिन किसानों का मौसम परिवर्तन होने के कारण लाखों का नुकसान हो गया फसलों पर मौसम की पहली आंधी का भारी असर देखने को मिला वहीं अगर किसानों की माने तो आम की फसल बरबाद हो गई है लाखों की लागत लगाने के बावजूद भी फसलों को भारी नुकसान हुआ है वहीं किसान इस बात को लेकर काफी परिशान है कि इस बार आम की पैदावार से लागत भी वसूल नहीं हो पाएगी बीश परशेंट गिड़ चुका आइस्टाइन गिड़ चुका मलत साट परशेंट बचाए अभी पहली आंदिये तो साट बचाए अभी और आएंदिया आएंगे तो पता नहीं कितना और गिरेगा इसलिए हमारी सरकार से यही अपील है जादे है जादे किसानों पर किसान भ देव भूमी में आज के लिए बस इतना ही मुझे दीजे इजाज़त देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए एबी स्टार नियोज नमस्कार